हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू हैस्टेक घर का खाना हैस्टेक घर के खाने में हम बनाएंगे स्टफ मूली पराटा जहां स्टफ मूली पराटा बहुत एजी लगेगा आपको यह वीडियो देखने के बाद तो इस्टफ मूली पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम आटे को सिट करके या मार के रख लेंगे हम नॉर्मल गेहो के आटे में थोड़ा सा नमक मिलाएंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए रोटी के आटे की तरह इसे भी हम मार लेंगे हम थोड़ा थोड़ा पानी विलाते जाएंगे और आटे को मारते रहेंगे इस दिखिए फ्रेंड्स आटा हमारा ओल्मोस्ट सेट हो चुका है और अब हम इस पे दो चार मुख्या लगाते हुए और इसे अच्छे से नरम बना लेंगे और कुछ देर हम सेट होने के लिए रख देंगे यह देखिए आटा हमारा हम सेट हो चुका है इसे हम कुछ देर रख देंगे और अब हम ग्रेडिट मूली को निचोर निचोर कर इसका पानी निकाल कर एक अलग डूंगे में या एक अलग बर्तल में हमें से रखते जाएंगे यह देखिए काफी अच्छे से निचोर कर हमें इसका पानी निकाल देना है मूली हमारी एक्तम से देखे ड्राइ हो चुकी है इसे बिल्कुल पानी नहीं है तो अब इसमें हम बारी कटा हुआ हरा प्यास और हरी धनिया मिलाएंगे अब इस मिक्षर में हम जिंजर और कार्लिक को ग्रेट करके उसे मिला देंगे उपर से थोड़ा सा आमजूर पाउडर लाल मिर्श पाउडर और थोड़ा सा भूरे हुआ चीने का पाउडर जीरे का पाउडर हम इसमें मिलाएंगे नमक नहीं मिलाना है यह चीज ध्यान रहें इन सारे आइटम्स को मिला करके हम अच्छे से मिक्स करके एक साइड में रख देंगे अब हम आठे की लोईया बना करके उसे भी साइड में रखेंगे और पराठे को बेल के ट्यार करेंगे तो सबसे पहले हमने एक मुटी सी लोई बना ली है और अब हमें जितने भी मिक्स को पराठे में भरना है सपोर्श दो चम्म चकर हमें भरना है तो उसे हम एक अलग बावल में निकालेंगे और स्वादानुसा नमक मिलाएंगे द्यान रहे कि नमक प्राथे में मिक्षर को भरते समय ही मिलाना है क्योंकि मुली पानी छोड़ती रहती है तो हम इसलिए इसमें नमक बार में मिलाएंगे अब हम अपनी लोई को थोड़ा सा बेलेंगे एक रोटी के रूप में इसे हलके हाथों से भेल ला है जो हमारे इक रोटी बेल जाया रोल हो जाये तो हम उसपे हलका सा रिफाइन या तेल लगा करके और किनारे से इसको उठाते हुए एक पैकेट या पुडिया कर रूम देते हुए इस तरह से इससे बंद करके दुबारा से लोई हम तयार करेंगे सुखा अठा लगा करके हम इस लोई को भी बेल लेंगे एक छोटी मोटी रोटी हमारी तयार हो चुकी है अब हम मिक्शर को इसके उपर फैला करके और दुबारा किनारों से प्राठे को हम उठा करके और इस लोई को बंद कर देंगे इस तरह से हम किनारे से दुबारे से प्राठे को उठाएंगे और इसकी एक पुडिया ये पैकेट तयार करेंगे और सुखा आटा लगा करकर इस बार बहुत ही पेशिंस के साथ में हलके हातों से हम रोलर को मूफ करेंगे जिससे की हमारा प्राठा फटने को ना पए बहुत ही patience रखना है, बहुत ही हलके से हमें इसे move करना है प्राठा हमारा बेल चुका है, हमने इसे गरम तवे पे डाल दिया है और अब हम इसे उठा कर देखेंगे, थोड़ा सा ये पक चुका है हम इसे पलट देंगे, और दोनों तरफ से अच्छे से हम ओयल लगाकर इसे बार-बार बराबरी से सीखते रहेंगे जब तक हमारा प्राठा अच्छे से पकना चाहिए, तयार ना हो जाए ध्यान रहें कि हमारी गैस को फ्लेम, मीडियम होना चाहिए, बुकत हाई अलो नहीं किनारों से अच्छे से हम तील लगाएंगे, और उपर से भी हम तील लगाकर करके दोनों तरफ से प्राठे को अच्छे से सीखेंगे कि जिस से ये कच्छा ना रहे दोनों तरफ से प्राठे हमारे सिख चुके हैं, अब हम इने प्लेट में निकाल करके रख लेंगे और इसी तरह से बाकी सारे प्राठे को रोल करके और उसे भी हम सिख के तयार कर लेंगे तो तयार है हमारे गर्मागरब मूली के प्राठे आप भी बनाईए चखिए और अपने सुझाओ हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए थैंक्स वोचिंग प्लीज लाइक और सब्सक्राइब आर चैनल